जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज की जो वीडियो है ना, ये एक 5.1 चैनल स्पीकर पैकेज के ऊपर है, जिसमें कि आपको एक अल्टीमेट वाली वॉइस क्वालिटी मिल जाती है। सो, ये जो पैकेज है ये है मॉनिटर ऑडियो का मास 5.1 चैनल स्पीकर पैकेज आपके एवीआर्स के लिए। तो आज की वीडियो के अंदर ना मैं आपको इसी की सारी डिटेल बताने जा रहा हूँ, कैसी है इसकी परफॉर्मेंस, आपको क्या प्राइस पड़ता है, क्या-क्या चीज़ें हैं इसके अंदर जो कि इसे थोड़ा यूनिक बना देती हैं। तो आज आपसे मैं इसी बारे में सारी बात करने जा रहा हूँ। एंड सच में अगर आपको कहूँ ना तो क्वालिटी जो है ना इसकी काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त क्वालिटी इसकी मुझे लगी है। मैं बहुत जल्दी किसी भी प्रोडक्ट की तारीफ़ नहीं करता हूँ, आप जानते हैं, बट इसकी परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा सही लगी है मुझे। तो आज आपको मैं इसी के बारे में बताने जा रहा हूँ। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित और आप देख रहे हैं audio Guruji and audio Guruji channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो फ्रेंड्स, छोटी सी इंफॉर्मेशन आपको मैं पहले देना चाहूँगा कि हमने एक चैनल और ओपन कर लिया है Indian Hi-Fi के नाम से। तो उस चैनल पर भी आपको काफ़ी अच्छा कॉन्टेंट देखने को मिलेगा। इस चैनल पर हम मोस्टली हाई एंड आइटम्स की ही वीडियोस डालते हैं। उस चैनल पर आपको जो हमारे खुद के ब्रांड के द्वारा बनाए गए स्पीकर्स हैं या एम्पलीफायर्स हैं, जो भी प्रोडक्ट हम बनाएंगे उनकी वीडियोस आपको वहां पर मिला करेंगी। सो आपने जिस तरीके से इस चैनल को सपोर्ट किया है उस चैनल को भी अपना प्यार उसी तरीके से दीजिए। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, आप जाकर जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा इसकी लुक के बारे में बताना चाहूँगा, क्योंकि जो लुक है इसकी काफ़ी इंटरेस्टिंग है, काफ़ी अलग सा कॉन्सेप्ट एक बनाया है। काफ़ी कॉम्पैक्ट साइज़ के अंदर में एक ज़बरदस्त पावरफुल चीज़ मैं आपको कहूँगा कि कंपनी ने बनाकर दी है हमें। तो जो डिज़ाइन है उसी के बारे में पहले हम बात करते हैं। सो पहले आपसे मैं बात करना चाहूँगा इन स्पीकर्स के बारे में। सो पांच स्पीकर्स आपको मिलते हैं, क्यूब टाइप के अंदर स्पीकर्स बनाए गए हैं। जिन लोगों के पास में ज़्यादा जगह नहीं है या वो किसी भी वजह से चाहते हैं कि जो स्पीकर्स हैं ना वो ज़्यादा बड़े ना हो, कॉम्पैक्ट साइज़ के रहें, बट जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी अच्छी अगर आपको चाहिए तो ये जो पैकेज है ये काफ़ी बेटर है आपके लिए। तो चलिए स्टार्ट करता हूँ आपको बताना। तो एक स्पीकर मैं यहाँ पर ले लेता हूँ। इसके साथ जो पांच स्पीकर हैं आपको एक जैसे मिलते हैं। नॉर्मली जो आपने देखा होगा कि जो सेंटर स्पीकर है वो हमें हॉरिजॉन्टल दिया गया होता है, वर्टिकल शेप में नहीं होता है, बट इसके साथ में आपको पांचों स्पीकर एक जैसे मिलते हैं। बट यहाँ पर अगर आपके माइंड में ये क्वेश्चन आएगा कि क्या एक सिंगल ड्राइवर वाला स्पीकर सेंटर चैनल पर अच्छी परफॉर्मेंस दे पाएगा, तो मुझे भी यही लगा था, बट ऐसा नहीं है। आप जब इसे सुनेंगे ना तो आपको खुद अंदाज़ा लगेगा कि इसकी साउंड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा सही है। बट इसका भी अल्टरनेट कंपनी ने दिया हुआ है। अगर आप चाहते हैं कि आप इन स्पीकर्स के साथ में एक डेडिकेटेड सेंटर चैनल लें तो आप वैसा भी कर सकते हैं, क्योंकि ये जो स्पीकर्स है ना ये पर पीस के हिसाब से आपको मिलते हैं। आपने दो लेने हैं, आपने एक लेना है, आपने पांच लेने हैं, आपने सात लेने हैं, आपने नौ लेने हैं, जितने भी लेने हैं आपने, आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। तो आप दो पेयर इसके लीजिए और एक डेडिकेटेड सेंटर चैनल ले लीजिए जिसमें कि डबल ड्राइवर दिए गए हों, तो आपका जो डाउट है वो भी दूर हो जाएगा। बट फिर से आपसे कहूंगा कि ऐसा करने की ज़रूरत है नहीं आपको वैसे। तो फिनिशिंग की अगर यहाँ बात करता हूँ तो कॉम्पैक्ट साइज़ के अंदर बनाए गए हैं, कंसेप्ट बिल्कुल ही अलग सा है और काफ़ी हैवी स्पीकर है, मतलब कि इसके साइज़ के हिसाब से अगर हम देखते हैं ना तो लगता नहीं है कि इतना वजन होगा इसका। और जो बॉडी है वो प्लास्टिक के अंदर बनाई गई है, काफ़ी हाई ग्रेड का प्लास्टिक इसमें यूज़ किया गया है और कॉन्सेप्ट काफ़ी सही है। देखो आगे तो हमें फ्रंट में जो ग्रिल्स है वो सभी स्पीकर्स के अंदर मिलती हैं, बट यहाँ पर आपको बैक साइड पर भी ग्रिल मिलती है, तो आप इसे रिमूव कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से अगर आप ग्रिल को, पीछे वाली ग्रिल को हटाना चाहो तो हटा सकते हो। यहाँ पर आपको बाइंडिंग पोस्ट नीचे मिल जाते हैं जहाँ पर आपने अपनी वायर्स को कनेक्ट करना है। मेटल के बाइंडिंग पोस्ट दिए गए हैं और वॉल माउंट करने का भी ऑप्शन आपको इसकी बैक साइड पर ही मिल जाता है। भाई तार लगाने के बाद में आप चाहो तो इसको ऐसे का ऐसे भी लगा लो या फिर आप इसे ग्रिल को वापस इस तरीके से प्लेस कर सकते हो। तो अगली जो ग्रिल है वो भी रिमूवेबल है, तो अगली ग्रिल भी मैं आपको यहाँ पर उतार के दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हो कि इस टाइप से जो ड्राइवर है वो हमें मिलता है, जो फ्रंट है ड्राइवर का वो मिलता है। यहाँ पर आपको तीन इंच का एक फुल रेंज ड्राइवर दिया गया है, साथ में आपको पॉइंट सेवन इंचेस का एक फैब्रिक डोम ट्विटर मिल जाता है। एंड ये जो ड्राइवर है फुल रेंज के अंदर है, रबड़ का सराउंड यूज किया गया है और क्वालिटी वाइज अगर मैं बात करूँ तो काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त क्वालिटी आपको इसके अंदर मिल जाती है। सील्ड इंक्लोजर है, आपको पोर्टेड नहीं मिलता, तो परफॉर्मेंस इसकी जो है काफ़ी अच्छी है, पंची है, एक्यूरेट है। तो इसे फिलहाल के लिए मैं अभी रख देता हूं और आगे चल के इसकी बाकी की जो बात है वो हम करेंगे। तो अभी हम बात करते हैं Subwoofer की। तो Subwoofer के अंदर भी आपको इसी टाइप से ग्रिल मिल जाती है। सेम ग्रिल दी गई है, जो कपड़ा है उसकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है, आ, सेम टेक्सचर है कपड़े का, स्पीकर्स में भी आपको वही मिलता है एंड Subwoofer में भी आपको वही मिलता है। जो Subwoofer का इंक्लोजर है वो भी सील्ड बनाया गया है, काफ़ी पंची इफेक्ट आपको इसमें मिल जाता है। और जो इंक्लोजर है उसको भी काफ़ी अच्छे से डिजाइन किया गया है, साइड्स में आपको कर्व मिल जाते हैं जो कि देखने में काफ़ी अच्छा बना देते हैं इसको। एंड फ्रंट फायरिंग ही ड्राइवर मिलता है, क्योंकि ग्रिल आगे है तो जाहिर सी बात है कि जो ड्राइवर है वो भी फ्रंट में ही दिया गया होगा। तो मैं एक बार इसे हटा देता हूँ। तो यहाँ आप देख सकते हो कि आपको जो ड्राइवर है वो फ्रंट में दिया गया है। एट इंचेस का आपको इसमें ड्राइवर मिलता है। एंड जो एक थोड़ी सी यूनिक चीज़ और मैं बोलना चाहूँगा कि इसका जो सराउंड है ना वो इन्वर्टेड लगाया गया है, यानी कि बाहर को उभरा हुआ नहीं है, वो उल्टा लगा हुआ है, अंदर की तरफ को बेंड किया गया है उसे। एंड अगेन जो सराउंड है वो आपको रबर का ही मिलता है और जो कोन की क्वालिटी है, जो स्पीकर कोन की क्वालिटी है वो भी आपको काफ़ी ज़्यादा सही और अच्छी क्वालिटी इसमें मिल जाती है। तो फ्रेंड्स अभी अगर हम बात करते हैं इनकी स्पेसिफिकेशन की, तो पहले हम अपने सैटेलाइट स्पीकर्स की स्पेसिफिकेशन की बात करेंगे। तो ड्राइवर के साइज तो मैं ऑलरेडी आपको पहले बता ही चुका हूँ। अगर यहाँ बात करते हैं हम फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स की, तो इसमें आपको 105 हर्ट्ज से लेकर 34 किलो हर्ट्ज तक का फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स देखने को मिलता है। एंड 8 ओम्स के स्पीकर हैं, सो आप इसे किसी भी एवीआर पर यूज कर सकते हो और साथ ही आपको सेंसिटिविटी मिल जाती है 80 डीबी की। एंड यहाँ पर अगर बात करते हैं एम्पलीफायर की, तो इसे रन करने के लिए आपके पास में 30 वॉट का एम्पलीफायर होना कंपलसरी है, इससे नीचे का एम्प नहीं होना चाहिए। मैक्सिमम आप 100 वॉट्स तक के एम्प को इस पर लगा सकते हो, बट आप अगर इससे ऊपर का एम्प भी लगाते हो तब भी कोई टेंशन वाली बात नहीं है, उल्टा और ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस आपको मिलेगी। क्योंकि जो इसमें पावर हैंडलिंग 100 वाट्स मैक्सिमम हमें बताई गई है वो 150 हर्ट्ज पर बताई गई है। बट जब भी आप कोई मूवी प्ले करते हैं या म्यूजिक सुन रहे होंगे तो कॉन्टिन्यूसली 150 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसीज नहीं आएगी, उससे ऊपर की आती हैं। तो इस पर आप अगर और ज़्यादा हैवी एम्पलीफायर भी लगाते हैं, इवन जो मैंने इसे चलाया है, मैंने इसे 200 वाट्स के एम्पलीफायर पर चलाया है और जो परफॉर्मेंस मुझे मिली थी वो ए वन मिली थी। तो फ्रेंड्स अभी बात करते हैं हम अपने Subwoofer की। तो Subwoofer में आपको 8 इंचेस का ड्राइवर मिलता है, जैसा कि मैं पहले बता ही चुका हूं आपको। एंड यहाँ पर एम्पलीफायर की अगर बात करते हैं तो इसमें आपको 120 वाट्स का एम्पलीफायर दिया गया है एंड 50 हर्ट्ज से लेकर 150 हर्ट्ज तक का आपको इसमें एडजस्टेबल फ्रिक्वेंसी कंट्रोल मिल जाता है। बाकी ये जो Subwoofer है ये 35 हर्ट्ज तक डाउन जाता है। एंड सबवूफर्स के इनपुट के अंदर आपको लेफ्ट और राइट का भी इनपुट मिल जाता है, साथ ही साथ इसमें आपको एल एफ ई का भी इनपुट दिया गया। अगर आप इसे अपने एवीआर से कनेक्ट कर रहे हैं तो मैं आपसे कहूंगा कि आप इसके एल एफ ई इनपुट को ही यूज करें। एंड साथ ही इसमें आपको फेस कंट्रोल भी मिल जाता है जो कि 0 से 180 डिग्री का दिया गया है। और आपको इसमें 3 इक्वलाइजर मोड दिए गए हैं जो कि मोस्टली सबवूफर्स में ऐसा नहीं दिया गया होता है। एक जो मोड है वो है इम्पैक्ट का, एक है म्यूजिक का और एक मोड आपको मिलता है मूवीज का। तो आप जिस भी हिसाब से इसे यूज करना चाहो तो आप उसे स्विच कर कर देख सकते हो, जिस पे भी आपको परफॉर्मेंस अच्छी मिल रही है आप उसी मोड पर इसे चला सकते हो। और ऑटो ऑन या फिर कॉन्टिन्यूसली ऑन ऑफ का फीचर भी आपको इसमें मिल जाता है। तो यहाँ पर अभी बात करते हैं हम इसकी परफॉर्मेंस की। तो परफॉर्मेंस जैसा कि मैंने आपको थोड़ा सा तो हिंट पहले ही दे दिया है कि परफॉर्मेंस इसमें मुझे काफ़ी ज़्यादा सही मिली है, अच्छी मिली है हर एक तरीके से। इसकी जो मिड रेंज है काफ़ी क्लियर है, काफ़ी अच्छा मिड मुझे मिलता है, डायलॉग्स की क्वालिटी काफ़ी अच्छी आ रही थी। आ, सिंगल ड्राइवर है सेंटर के अंदर, तब भी जो सेंटर की क्वालिटी है काफ़ी ज़्यादा सही थी। एंड अगर बात करते हैं हम यहाँ पर Subwoofer की, तो Subwoofer आपको 8 इंचेस का ही मिलता है। तो यहाँ पर कुछ लोगों के माइंड में ज़रूर ये चीज़ आएगी कि भैया Subwoofer तो बहुत छोटा है, बट आपने अगर इसे यूज़ नहीं किया ना तो कृपया करके वीडियो पर कमेंट कर कर ये बात मत बोलिएगा, क्योंकि 8 इंच के Subwoofer के हिसाब से जो इफेक्ट इसने मुझे दिया है वो काफ़ी ज़बरदस्त इफेक्ट मैं कहूँगा कि दिया है। सील्ड इंक्लोजर है इसलिए काफ़ी ज़्यादा पंची बेस मुझे इसमें मिला है और एक्यूरेट बेस है बिल्कुल, मतलब वो नहीं है कोई मतलब भूमिपन नहीं है जैसा कि मोस्टली पोक ऑडियो के जो सब वूफर्स है उसमें आपको देखने को मिलता है, या फिर जेबीएल के जो स्पीकर्स हैं उनमें आपको ऐसा देखने को मिलता है। तो काफ़ी एक्यूरेट है, काफ़ी स्पीड जो इसकी है काफ़ी ज़्यादा सही स्पीड है इसकी। तो इस पैकेज को मैंने मूवीज़ में भी यूज़ कर कर देखा है, यानी कि इसमें मैंने मूवीज़ भी प्ले करी हैं और मैंने इसमें काफ़ी अलग-अलग टाइप का म्यूज़िक भी सुनकर देखा है। तो सभी के अंदर जो क्वालिटी मुझे मिली है वो काफ़ी ज़्यादा सही मिली है, अच्छी मिली है इसकी। तो कुछ सैम्पल्स मैं आपको यहाँ पर सुनाना चाहूँगा म्यूज़िक में कि इसकी जो क्वालिटी है वो कैसी है, आपको थोड़ा सा अंदाज़ा जो है वो लग जाएगा कि कैसी क्वालिटी इसमें आपको मिलती है। तो आप ये डेमोज को सुनिए एक बारी, जिससे कि थोड़ा सा अंदाज़ा लग जाए आपको, और हेडफोन पहनकर सुनना इनको।
तकदीरों का मुंह खोलिए ना, चुप रहिए बस कुछ बोलिए ना।
ਖੜੀ ਅੱਖ ਦੇਖ ਜੱਟ ਦੀ ਆ ਲਾਲ ਸੂਹਾ ਰੰਗ ਨਾ ਤੂੰ ਚੋਰੀ ਚੋਰੀ ਸੰਗ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਤੇਰੇ ਰੰਗ ਹੁਣ ਛੱਡ ਦੇ ਤੂੰ ਸੰਗ ਮੰਗਣਾ ਕੀ ਮੰਗਦਾ ਸੀ।
Something evil's lurking in the dark. Under the moonlight.
ਤੇਰੀ ਐਸੀ ਅਦਾ ਹੋਏ ਹੋਏ ਨੀ ਤੂੰ ਸੋਹਣੀ ਬਾਲੀ ਕਰਦਾ ਦਿਲ ਮਿਲਣ ਨੂੰ ਕਾਲੀ ਕਾਤੋਂ ਤੂੰ ਡਰਦੀ ਕੁੜੀਏ ਲਾ ਲਈ।
You get a shiver in the dark, it's raining in the park, but meantime.
ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਕਤੀੜ ਆ ਸਾਰੀ ਜਿੱਤੋਂ ਪੁਲਿਸ ਡਰਦੀ ਤੇਰੀ ਉਸ ਜੱਟ ਨਾਲ ਯਾਰੀ। Turn back time, impossible as it may seem, but I wish.
Get back. I'm alright, yeah. Keep your hands off of my.
ਯਾਦ ਮਿਟਾਉਣ ਚੱਲਿਆ ਆ ਬਸ ਤੇਰੇ ਕਰਕੇ, ਤੇਰੇ ਕਰਕੇ।
This is not a one night stand.
Yeah.
So वो यार है जो खुशबू की तरह, जिसकी जुबान उर्दू की तरह, मेरी शाम रात मेरी
ਲਾਉਣ ਨੂੰ ਫਿਰਦੀ ਐ ਜੋ ਹੱਥੀਂ ਗਾਨੀਆਂ ਪਾਈਆਂ ਨੀ। ਛੱਡ ਗੁੱਸਾ ਹੁਣ ਜਾਣ ਦੇ ਕਿਉਂ ਅੱਖਾਂ ਨੇ ਭਰੀਆਂ।
ਨਸ਼ਾ ਤੇਰਾ ਅੱਤ ਬਣ ਜੂ ਨੀ ਫਿਰ ਲੱਤ ਬਣ ਜੂ ਨੀ ਸਾਤੋਂ ਕਾਬੂ ਚ ਨੀ ਆਉਣੇ ਤਾਣੇ ਬਾਣੇ।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर डेमोज आपने सुन लिए, अभी थोड़ा सा ना अंदाजा आपको लग गया होगा। देखो वीडियो के अंदर रिकॉर्डेड साउंड है तो इतना ज़्यादा क्लियरली आपको नहीं पता लग सकता है। आप चाहे जितना मर्जी अच्छा माइक ले लो भैया, वो हमारे कान से ज़्यादा अच्छा नहीं हो सकता। जब तक आप इसे लाइव नहीं सुनते हैं तो आपको एक्चुअल परफॉर्मेंस का पता नहीं लग सकता है। बट एक अंदाज़ा आपको मिल जाता है जब आप किसी भी प्रोडक्ट का एक रिकॉर्डेड डेमो सुनते हैं। और बाकी बताने के लिए हम तो हैं ही हैं, तो मेरे हिसाब से तो ये पैकेज काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त है। एंड यहाँ पर अगर अभी आ, हम बात करते हैं इसके प्राइस की, तो प्राइस जो है वो पर स्पीकर के हिसाब से आपको मिलते हैं। जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया है कि अगर आप एक पीस लेना चाहते हैं तो एक पीस भी आपको मिल जाता है। तो एक पीस का जो एमआरपी है वो है चौदह हज़ार पाँच सौ रुपये, यानी कि फोर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़।
तो आप जितने भी स्पीकर ले रहे हैं उसको उससे मल्टीप्लाई कर लीजिए। एंड यहाँ बात करते हैं Subwoofer की, तो Subwoofer का एमआरपी है सिक्सटी थाउजेंड रुपीज, बट ये एमआरपी है, ये एक्चुअल कॉस्ट नहीं है। अगर आप इसे खरीदते हैं तो इससे काफी कम कीमत पर ही आपको मिलता है। बाकी जो लेस करने के बाद का जो प्राइस है वो आपको मैं यहाँ नहीं बता सकता हूँ। तो अगर आप में से कोई भी परचेज करना चाहता होगा तो, तो नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कर कर आप इसका रेट पता कर सकते हैं, या फिर नीचे दिए गए Instagram हैंडल पर जाकर भी आप हमारी Sales Team से बात कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो के अंदर यही था। आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा, क्योंकि हाई एंड ऑडियो से रिलेटेड जानकारी आपको मिलती है सिर्फ audio guruji चैनल पर, खासकर हिंदी में। तो चलिए मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। आप स्वस्थ रहें और मस्त रहें। जय हिंद दोस्तों।